6.2 कोशिकाओं का अध्ययन, प्रारूपिक कोशिका, द टिपिकल सेल. वैज्ञानिकों ने कोशिका की कुछ बुनियादी समानताओं को ध्यान में रखकर कोशिका का मॉडल बनाया, जिसे हम प्रारूपिक कोशिका कहते हैं। पादप और जंतु कोशिका को चित्रानुसार दर्शाया गया है। आपको दोनों कोशिकाओं में क्या-क्या समानताएं दिखाई दे रही हैं? पादप कोशिका में पाए जाने वाले कोई एक कोशिकांग को ढूंढिए जो कि जंतु कोशिका में दिखाई नहीं दे रहा है। विभिन्न स्रोतों से प्राप्त जानकारी के आधार पर प्रारूपिक चित्र को बनाया जाता है। उनमें अब तक की जानकारी के अनुसार मुख्य अंगों को इस प्रकार दर्शाया जाता है कि हमें कोशिका की संरचना का आभास मिले। आजकल कई वैज्ञानिक तो एक कोशिकीय जीव को ही प्रारूपिक कोशिका मानकर अध्ययन करते हैं। इससे उन्हें कोशिका के जीवंत क्रियाशील रूप का भी आभास मिलता है। चाहे हमें अपने शरीर के अंदर की सभी कोशिकाओं का अध्ययन करना हो या अन्य किसी जीव का, किसी न किसी प्रारूपिक चित्र की आवश्यकता होती ही है। क्या आप जानते हैं, महज 200 साल में हमने ऐसे सूक्ष्मदर्शी का निर्माण किया है जिससे हम किसी कोशिका को 10 गुना से लेकर 5 लाख गुना बड़ा करके देख सकते हैं। अभिरंजन तकनीक भी इतनी विकसित हो गई है कि कोशिकाओं की कार्यप्रणाली की विस्तृत जानकारी हमें मिल रही है। कोशिकाओं की संरचना एवं कार्य बहुत जटिल हैं तथा उनकी जानकारी अभी भी अधूरी है और उन पर शोध जारी है। वैसे यह आवश्यक नहीं कि एक प्रारूपिक पादप या जंतु कोशिका में दिखाई गई सभी रचनाएं एक साथ सभी कोशिकाओं में पाई जाएं। कोशिका में उनके कार्यों के आधार पर कोशिकांगों की उपस्थिति व संख्या में विविधता देखने को मिलती है। कोशिकांगों की संख्या को भी प्रारूपिक कोशिका में दर्शाया नहीं जाता है। जैसे किसी पादप कोशिका में यदि 100 क्लोरोप्लास्ट हो तो प्रारूपिक कोशिका में कुछ एक क्लोरोप्लास्ट को ही दर्शाया जाता है। कुछ कोशिकांग जरूर समस्त कोशिकाओं में पाए जाते हैं, पर सभी नहीं। प्रारूपिक पादप कोशिका में सदैव क्लोरोप्लास्ट दिखाई देंगे, परंतु वास्तव में सभी पादप कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट उपस्थित हो यह जरूरी नहीं है। इसी प्रकार प्रारूपिक कोशिका में विभिन्न कोशिकांग के आकार के अनुपात का ध्यान नहीं रखा गया है। यदि हम एक कोशिका का पैमाने के आधार पर प्रारूपिक चित्र बनाएंगे तो उसमें कोशिका एवं उसके कोशिकांगों में संबंध कुछ इस प्रकार का होगा। यदि कोशिका का व्यास 30 मीटर का हो तो लगभग 6 मीटर का केंद्रक, लगभग 1 मीटर का माइटोकॉन्ड्रिया और राइबोसोम जैसे छोटे-छोटे अंग लगभग 1 सेंटीमीटर के होंगे। ये अनुपात अलग-अलग कोशिकाओं में भिन्न-भिन्न होते हैं। अतः प्रारूपिक कोशिका का चित्र एक व्यवस्था का निरूपण मात्र है।